R U H S Rajasthan University of Health Science GCON Barmer 2022 की ये पीडीएफ है। इसमें आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, ऊपर ही ऊपर आपको कैटेगरी देखने को मिलेगी, फिर अलॉटेड कैटेगरी। अलॉटेड कैटेगरी में आपको क्या देखने को मिलेगा कि आपने किस कैटेगरी से आपको सीट मिली, क्या आपके आरक्षित कैटेगरी से ही सीट मिली है या फिर आप जनरल सीट फाइट करके जा रहे हो। कैटेगरी वाइज क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलेंगे, कट ऑफ में कितने मार्क्स तक आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा, E W S and general में क्या डिफरेंस मिलता है और O B C, S C, S T कितने मार्क्स का डिफरेंस रहता है एम बी सी में, सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग जानेंगे one by one. So this is Paresh, currently B S C nursing second year student at GCON Barmer. So सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि आज मेरा बर्थडे भी है, सो उसके लिए भी आप मेरे को विश कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई खर्चा नहीं लगता है आपको। इस चैनल पर जो यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल हैं, लेकिन इस चैनल पे जो यूनिक इन्फॉर्मेशन मिलती है वो आपको कहीं दूसरे चैनल पर देखने को नहीं मिलती है। और बाकी आपके जो भी डाउट हैं वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़ें, हम आपके लिए उसके लिए सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाएंगे। So let's discuss about this PDF. So first of all आपको देखने को क्या मिल जाता है, सबसे पहले आपको ऊपर ही ऊपर मैंने नंबर्स और रोल नंबर साइड कर दिए हैं, बाकी आपको जो काम की चीज़ें हैं वो आपके मैंने हाईलाइट भी कर दी है। सो सबसे पहले आपको ये 2022 की है तो कट ऑफ तब आपके कम रहती थी क्योंकि आपके नंबर ऑफ स्टूडेंट भी पार्टिसिपेट कम करते थे, लेकिन अब आपके कट ऑफ ज़्यादा रहती है क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ गए हैं, आपको भी पता है। सो 7 से 8 नंबर का वेरिएशन इसमें से आपको देखने को मिलता है। बाकी मैं बात करूँ इसमें सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं ये ओबीसी कैटेगरी की कोई स्टूडेंट्स हैं, इन्होंने फीमेल जनरल से फाइट किया था। सो यदि आपके अच्छे मार्क्स हैं तो आपके जनरल सीट भी आप फाइट करते हैं और इनके 65 मार्क्स थे और इनको जीकॉन बाड़मेर कॉलेज अलॉट हुआ था। फिर जनरल कैटेगरी में ये फीमेल है फिर अगेन एंड इनको फीमेल जनरल से ही अलॉट हुआ है एंड 66 मार्क्स पे। तो उस टाइम 65 रही थी। तो जनरल कैटेगरी की मैं बात करूँ तो इस बार आपके जीकॉन बाड़मेर की कट ऑफ 76 77 के आसपास रहने वाली है। सो नेक्स्ट ओबीसी फीमेल की बात कर रहा हूँ, ये फीमेल है और ओबीसी में इन्होंने भी जनरल फाइट किया था 70 70 पे जनरल की सीट यहाँ पे मिलती थी, आपको लोग देख सकते हैं बाड़मेर में, जीकॉन बाड़मेर में, और जनरल की सीट 74 आप लोग मिनिमम आपको 70 पे देखने को मिली है, यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। और फीमेल में जनरल में 65 देखने को मिलेगी। और एससी कैटेगरी में देख सकते हैं 53 मार्क्स पर इनको कॉलेज मिला है। और इस बार अगर मैं बात करूं सो 63, 62, 65 ये ऐसे मार्क्स हैं तो वो आप ज़रूर रखें, उनको college new government college से अलॉट हो ही जाएगा, ऐसी मेरी आशा है। और 67 EWS इन्होंने भी फीमेल जनरल से फाइट किया था। और बाकी जो डिफरेंस देखने को मिलेगी मैं आपको बताऊंगा।
जो आपके काम की चीज़ें, जो शौकिंग <laughs> चीज़ें हैं, वो भी मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। सो एस सी कैटेगरी में सिक्सटी नंबर पर मिला है। तो तब तो सिक्सटी पे मिलता ही था, अब तो कट ऑफ़ बढ़ी गई है। मतलब सिक्सटी फाइव के समथिंग आपको मार्क्स लाने ही हैं अगर आप एस सी कैटेगरी से भी हैं तो। जनरल में तो मैं बात करूँ सो आपके अब मार्क्स सेवेंटी से तो प्लस होने ही चाहिए, लेकिन सेवेंटी फाइव के आसपास है ना तो आप सेफ़ स्कोर पे अपने आप को रख सकते हैं। सेवेंटी सेवन है, सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी फाइव तो भी इस बार तो मैं देखता हूँ क्या रहता है। पेपर का लेवल तो था वो थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा ही ऊपर था, इतना तो मैं नहीं कह सकता कि ज़्यादा ही हार्ड था। सो ज़्यादा तो वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत पिछले टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की कंपैरिजन में आपको थोड़ा बहुत तो डिफरेंस देखने को मिलेगा ही, ऐसा मेरा मानना है। बाकी एस टी में आप लोग देख सकते हैं, एस टी में इनको टी एस टी इनकी अलग से कैटेगरी होती है, जो बांसवाड़ा वाले रीजन से आते हैं स्टूडेंट्स, उनके बहुत ही कट ऑफ़ कम जाते हैं, उनके थर्टी फाइव मार्क्स पर भी कॉलेज मिल रहा है, आप लोग देख सकते हैं थर्टी फाइव मार्क्स। और एस टी कैटेगरी की बात करूँ, उनके तो कितने भी मार्क्स आ रहे हैं, S C S T category के तो जितने भी स्टूडेंट हैं वो प्राइवेट कॉलेज में उनको ले लेना चाहिए, क्योंकि उनको तो स्कॉलरशिप मिल भी रही है। और ओबीसी कैटेगरी की बात करूँ तो ओबीसी कैटेगरी में आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलती है। यदि आप ओबीसी के बीपीएल कैंडिडेट हैं सो आपको स्कॉलरशिप मिलती है, वो भी आठ हज़ार, ज़्यादा नहीं। बाकी ई डब्ल्यू एस में fifty five female E W S, so fifty five आपको देखने को मिला ना। ई डब्ल्यू एस और एम बी सी ये ऐसी कैटेगरी है, इसमें बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है। और ईयर वाइज ईयर मैंने तो बहुत इसमें वेरिएशन देखने को मिला, इसकी कोई फिक्स कट ऑफ़ बता ही नहीं सकता क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। सो आपके ओ बी सी से भी कम कट ऑफ़ रहती है, ये तो आप लोग स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। एस सी एस सी के स्टूडेंट भी सिक्सटी सिक्सटी फाइव पर इन, इनको कॉलेज अलॉट हुआ, लेकिन ई डब्ल्यू एस फीमेल में फिफ्टी फाइव पर इनको कॉलेज अलॉट हुआ। सेवेंटी वन सेवेंटी टू इसमें मेरे को, मैं सबसे मिनिमम मार्क्स पर जाने की कोशिश कर रहा हूँ। So E W S fifty eight fifty five भी आ चुका है ऊपर। So E W S category में जिसके भी आ, अभी आपके मतलब सिक्सटी फाइव के आसपास है मार्क्स, सो उनको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। एंड जनरल कैटेगरी का मैं बता दूँ, सो जनरल कैटेगरी में जिसके भी सेवेंटी फाइव के आसपास है उनको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। Seventy three, seventy two, seventy one के आसपास ओबीसी कैटेगरी के हैं तो वो आप ज़रूर रखें। न्यू गवर्नमेंट कॉलेज की जिकोन बाड़मेर तो आपको मिलेगा नहीं सेवेंटी वन पे, तो सेवेंटी वन पे तो मिल रहा था टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में, अब तो इसकी कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा हाई जाने वाली। बाकी एक वीडियो में मैंने कट ऑफ वाले वीडियो में आपको बताया ही है कि क्या कट ऑफ रहेगी, वो कट ऑफ हमने बहुत ही मेहनत करके बनाई है, उसको आप लोग एक बार चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। और ये पीडीएफ आपके इंफॉर्मेशन से रिलेटेड आप लोग खुद भी एनालिसिस कर सकते हैं क्या कुछ रहने वाली है स्थिति। सो आपका जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर जोड़े। बाकी जो भी आप डिमांड करोगे उस पर वीडियो ज़रूर आएगी। Thanks for watching, please do the subscribe button, press the bell icon for the notification. Thank you.